जीवन में सुख को पाना है तो भोले नाथ को मनाना है। साधारन सा दिखने वाला कपूर करेगा बड़े से बड़े कश्टों को दूर। राधे राधे दोस्तों कैसे हैं आप सब। दोस्तों भगवान शिप को देवों के देव महादेव कहा जाता है। भगवान शिप भोले नाथ हैं क्योंकि वो अपनी भकतों की सभी मुरादों को पूरा कर देते हैं। भगवान शिप अपनी थोड़ी सी आराधना से ही प्रसन हो जाते हैं और आशिरवात देते हैं। माना जाता है भगवान शिव्मा गौरी का पूजन करने से, धन, सम्रत्थी और सौभागी की प्राप्ति होती है। भोले नाथ अपने भगतों के हर कश्ट को दूर करते हैं। साथ विकमन से भगवान शंकर का पूचन किया जाये, तो वे सारे दोश और कश्टों को दूर कर देते हैं। दोस्तों, भोले नाथ को सफीद रंग की बस्तूय अती प्रियह हैं। भोले नात को प्रसन्य कहने के लिए और चंदर ग्रह के अनकूल प्रभाप्त कहने के लिए सभी प्रकार के सफेद खादे प्रताद जैसे की दूद वा दूद से बनी चीज, चावल, सफेद दिल, अक्रोट, मिश्री, बर्फी जैसी मिठाईया आधी का प्रयोग अधिक से अधिक कहना चाहिए भोले नाथ को प्रसंद कहने के लिए दूद, दही, कोई सफेद कप्रा, चीदि, आधी का भी दान करने से लाग प्राप्त होता है दोस्तों भोले नाथ के पूजन में कपूर का विशिश महत्व होता है माना जाता है भोले नाथ की कृप्रा प्राप्त करने के लिए भोले नाथ का पूजन कपूर से करना चाहें पूजा पार्थ में आवशक सामग्रियों में से एक है कपूर सब तरह की पूजा में कपूर का इस्तमाल किया जाता है हिंदु धर्मिक कपूर को बहुत पवित्र माना गया है पूजा पार्थ में प्रयोग किये जाने वाली हवन सामगरी में भी कपूर का विशेश महत्व होता है बिना कपूर के धार्मिक कारे अधूरे माने जाते हैं धार्मिक दश्टे कौन के साथ ही स्वास्ति के लिहाज से भी कपूर फायदे मन्द है बास्तु और जोतिशास्त्र में भी कपूर के महत्व के बारे में बताया गया है कपूर से एक विशिश प्रकार की सुगंध आती है जो पाता बरन में फैल जाती है मानिता है कि इसके सुगंद से मन और दिमाग दोनों को शांती मिलते है दोस्तों पूजा में कपूर का प्रयोग प्राचीन काल से ही चला आ रहा है आज ही इस वीडियो में हम आपको कपूर से करने वाला एक बहुत ही आसान उपाय बताने जा रहे हैं इस उपाय को करने से भोले नात प्रसन होते हैं और अपने भक्तों को मुँ मांगा बर्दान देते हैं इस उपाय को करने से सभी कष्टों से मुक्ति मिलते हैं दोस्तों यह उपाय जरूरी नहीं है आप सौंबार के दिन करें इस उपाय को आप किसी भी दिन कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें यह उपाय आपको संध्याकाल के समय करना है उपाय करने के लिए आप इसनान करके सच्छबस्त धारन करें इसके बाद एक छोटी से कटोरी लें, उसमें आप दो कपूर के टुकड़ी रखें और दो सावत फूलबाली लौंग रखें अब अपने मंदिर के सामने आसन बिछा कर बेट जाएं इस कटोरी को आप भोले नात के चर्णों में रखतें इसके बाद सबसे पहले भगवाई शिरी गणिश को प्रणाम करें फिर आप मागोरी और भोले नात को प्रणाम करें फिर ओम नमश शिवाई मंद्र का 108 बाद जाप करें जाप करने के पश्चात आप लौंग र कपूर को उठाएं और भोले नात के चर्णों से इसपश करें इसके बाद इन दौनों लौंग र कपूर को आप अपनी आखों से तीन तीन बाद छवाएं आखों से लगाने के पश्चात आप अपने दौनों हाथों के बीच में लौंग र कपूर रखकर हाँ चोड़कर भूले नाग से अपने सारी परेशानी कहें और सभी कष्टों को दूर करने के प्रातना करें प्रातना करने के पश्चात आप कपूर को वापस कटोरी में रख दीजिए और कपूर को जलाएं कपूर जलाने के बाद आप कपूर के उपर दोनों लॉंग रखते हैं। लॉंग और कपूर जलाकर आप भगवान शिप की आर्थी करें। आर्थी करते समय लॉंग और कपूर के जोसे आप भगवान भूले नाथ की आर्थी अवश्य ही उतारें। जब लॉंग और कपूर पूरी तरह से जल जाएं, आती पूरी हो जाएं। उसके पश्चात आप लॉंग और कपूर की भस्म को अपने हातों से भोले नात के चर्णों पर लगाएं। भोले नात के चर्णों पर भस्म लगाने के पश्चात आप इस भस्म से अपने मस्तक पर तिलग करें. ऐसा करने से भोले नात की अजीम के प्राप्राप्त होते हैं. तिलग करने के पश्चात आप भोले नात से हाथ चोड़ कर अपनी सभी परिशानियों और कश्टों को तू करने की प्रातना करें ध्यान रखें दोस्तों आप इस भस्म का किसी और के तिलक ना करें इस भस्म से सिर्फ आप अपने तिलक करें जब तक ये भस्म है आप रोजाना भूले नाथ के चर्णों पर इसे लगाएं फिर अपने मस्तख पर लगाएं दोस्तों इस उपाय को करने से फोले नाथ की करपा से शीक रही आपको सभी कष्टों से छुटकारा मिल जाएगा। दोस्तों अगर आपके घर में बहुत ही नकारात्मक उजा बढ़ गई है बहुत लड़ाई छक्रे होते हैं अशांती का माहल रहता है तो आप घर में सकारात्मक उजा और शांती का निर्मार करने के लिए प्रति दिन सुभे और शाम कपूर को घी में भिगो कर जलाएं और सं में अमन शांती बनी रहेगी बैग्यानिक शोदों से ग्याद होता है कि कपूर की सुगंद से जीवानों बिशानों आदी फैलाने वाले जीवनश्ट हो जाते हैं जिससे बातावरन शुद्ध हो जाता है तथा बीमारी होने का भे नहीं रहता दोस्तों यदि आपका भाग आपका साथ नहीं दे रहा बनते काम बिगड रहे हैं तो आप इसनान के पानी में कपूर के तेल की कुछ पूंदर डाल कर उससे इसनान करें यह आपको तरो ताजा तो रखेगा है आपके भागे को भी चमकाएगा कपूर का तेल नहूं तो आप कपूर को थोड़ा सा पीस कर भी पानी में मिला सकते हैं दोस्तों अगर आपके उपर राहुकेतु का कोई दोश या शनी दोश है तो आप इसनान के पानी में कपूर के तेल की बूंदों के साथ कुछ मूंद Lore चमेली की तेल की भी अवश्य ढाले और फिर इस से इसनान करें ऐसा करने इसे राहु, केतु और शनी दोष नहीं रहेगा। चमेली का तेल जल में डालकर इस्नान केवल आप शनीवार के दिन ही करें। दोस्तों, अगर आपके दांपत्य जीवन में मधुरता नहीं है, पती पतनी के बेज तनाव है। तो रात को सोने से पहले पत्नी अपने पत्नी के तक्ये में सिंदूर की एक पुडिया और पत्नी अपनी पत्नी के तक्ये में कपूर की दो टिक्या रखते हैं. प्राते होते ही सिंदूर के पुड़िया को घर से बाहर फैंकते और कपूर की टिक्या निकाल कर आप अपने बैडरूम में जला दे ऐसा कहने से पती-पत्नी के संबंध मधुर होते है यदि आप ऐसा नहीं कर सकते तो आप अपने बेडरूम के किसी कौने में कपूर की दो टिक्या रखते और जब भी यह गलकर खत्म हो जाएं तो आप नई टिक्या बापस से रखते इसके अलाबा रो जाना, संध्याकाल के समय या रातरी के समय आप अपने बेडरूम यानि की शैन कक्ष में कपूर की दो टिक्या अवश्य ही चला ऐसा कहने से आपके बेडरूम में उत्पन सारी नकारात्मक मूझा दूर हो जाएगी पती-पत्नी का सम्मंध मधुर होगा और तनाप दूर होगा दोस्तों आक्समिक घटना या दूर घटना का कारण राहू केतू और शनी होते हैं इससे बचने के लिए रात के समय अप बजरन बली के सामने बैठकर हनुमान चालेसा का पाठ करें हनवान चालेसा का पाठ करने के पश्चात आप एक कपूर का टुकड़ा अवश्य ही चलाए। ऐसा करने से आकसमिक घटना या दुरघटना नहीं होगे। दोस्तों कभी-कभी आपने लोगों के मुह से सुना होगा कि उन्हें पित्र दोश है देख दोश है या कालसर दोश है। दरसल यह सभी राहु और केटु के प्रभाब से ही होता है। इन दोशों से मुक्ति आपको कपूर दिला सकता है। इन दोशों से मुक्ति पाने के लिए और राहु केतु के प्रभाप को दूर करने के लिए आप कपूर का एक टुकडा लें इसे शुद्ध घी में भिगोएं और इस कपूर को आप अपने मंदिर में रखकर जला दें। ध्यान रखें दोस्तों ऐसा आपको प्रति दिन तीन बार याने की सुबह, शाम और रात के समय करना हैं। ऐसा करने से पित्र दोश, काल सर्प्र दोश, देव दोश से मुक्ति मिलती हैं। राहु केतु के प्रभाप भी दूर होते हैं। दोस्तों कपूर के बारे में बैक्यानिक शुद्धों के आधार पर यह भी कहा जाता है कि इसके सुगंध से जीवानों, बिशानों, आदी बीमारी फैलाने वाले जीवनश्ट हो जाते हैं। यह बाताबरन को शुद्ध करता है, जिससे बीमारी होने का खत्रा भी कम होता ह बिज्ञान के अनुसार, पूजा या हवन करते हैं। जब हम कपूर जलाते हैं तो उससे निकलने वाला धुआ, आसपास की नकारात्म उजा को भी नश्ट कर दीता है। दोस्तों, अगर आपके घर में कहीं पर भी बास्तु दोशने मित हो रहा है, तो आप उस जगे पर टिक्या गल कर समाप तो हो जाएं, तब फिर उसी इस्थान पर दो टिक्या रखते हैं। बास्तु शास्त्र के अनुसार बास्तु दोश को दूर करने का ये बहुत ही कारगर उपाई है। बास्तु शास्त्र के अनुसार, जिस जगे कपूर की टिक्या रखी होती हैं, वहा बास्तु दोश नहीं होता वहाँ शुक्षान्ती सम्रथी बनी रहती है धार्मिक मानेताओं के अनुसार घर के कलेश और असान्ती को दूर करने के लिए रात को सोने से पहले किसी पीतल के बर्तन में कपूर लेकर उसे गाय के घी में डूबो कर जला दे ऐसा करने से घर के सभी कलेश नश्टो हो जाते हैं और घर में शुक्षान्ती बनी रहती है दोस्तों अपनी समस्या के अनुसार आपका पूर के ये छोटे छोटे से उपाय करके अपने जीवन को सुख में बना सकते हैं उमीद है आपको हमारी ये वीदियो पसंद आयी होगी प्लीज लाइक करें हमारी इस वीदियो को प्रेफ्रेंट्स और इस्तिदारों में जाद़ा से जाद़ा शेयर करें जिसे भैख भी इसका लाब उठा सके हमारी और भी वीडियो के लिए हमारे चैनल को करना ना भूलें थैंक्स पूर वाचिंग